नियम और श्रद्धा, Dedication और Give Up ना करना। भगवान कहते हैं भक्त को अपने नियम और श्रद्धा नहीं बदलनी चाहिए, भले ही उस पर कितने ही कष्ट आएं। मैं तुम्हारे सारे कार्य समय आने पर सिद्ध कर दूंगा। एक शख्स सुबह सवेरे उठा, साफ कपड़े पहने और भगवान जी के दर्शन के लिए मंदिर की तरफ चल दिया ताकि भगवान जी के दर्शन कर आनंद प्राप्त कर सके। चलते चलते रास्ते में ठोकर खाकर गिर पड़ा, कपड़े कीचड़ में सन गए। वापस घर आया, कपड़े बदलकर वापस मंदिर की तरफ रवाना हुआ। फिर ठीक उसी जगह ठोकर खाकर फिर गिर पड़ा और वापस घर आकर फिर कपड़े बदले, फिर मंदिर की तरफ रवाना हो गया। जब तीसरी बार उस जगह पर पहुंचा तो क्या देखता है कि एक शख्स चिराग हाथ में लिए खड़ा है और उसे अपने पीछे पीछे चलने को कह रहा है। इस तरह वो शख्स उसे मंदिर के दरवाजे तक ले आया। पहले वाले शख्स ने उससे कहा, आप भी अंदर आकर दर्शन का लाभ लीजिए। लेकिन वो शख्स चिराग हाथ में थामे खड़ा रहा और मंदिर में दाखिल नहीं हुआ। दो तीन बार इनकार करने पर उसने पूछा, आप अंदर क्यों नहीं आ रहे हो? दूसरे वाले शख्स ने जवाब दिया, इसलिए क्योंकि मैं काल हूँ। ये सुनकर पहले वाले शख्स की हैरत का ठिकाना ना रहा। काल ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, मैं ही था जिसने आपको ज़मीन पर गिराया था। जब आपने घर जाकर कपड़े बदले और दोबारा मंदिर की तरफ रवाना हुए तो भगवान ने आपके सारे पाप क्षमा कर दिए। जब मैंने आपको दूसरी बार गिराया और आपने घर जाकर फिर कपड़े बदले और फिर दोबारा जाने लगे तो भगवान ने आपके पूरे परिवार के गुनाह क्षमा कर दिए। मैं डर गया कि अगर अब की बार मैंने आपको गिराया और आप फिर कपड़े बदल कर चले गए तो कहीं ऐसा ना हो वह आपके सारे गांव के लोगों के पाप क्षमा कर दे। इसलिए मैं यहाँ तक आपको खुद पहुँचाने आया हूँ। अब हम देखें कि उस शख्स ने दो बार गिरने के बाद भी हिम्मत नहीं हारी और तीसरी बार फिर पहुंच गया। और एक हम हैं, यदि हमारे घर पर कोई मेहमान आ जाए, हमें कोई काम आ जाए, तो उसके लिए हम सत्संग छोड़ देते हैं, भजन जाप छोड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि हम जीव अपने भगवान से ज़्यादा दुनिया की चीज़ों और रिश्तेदारों से ज़्यादा प्यार करते हैं, उनसे ज़्यादा मोह है। इसके विपरीत वह शख्स दो बार कीचड़ में गिरने के बाद भी तीसरी बार फिर घर जाकर जाकर कपड़े बदल कर मंदिर चला गया। क्यों?
क्योंकि उसे अपने दिल में भगवान के लिए बहुत प्यार था। वह किसी कीमत पर भी अपनी बंदगी का नियम टूटने नहीं देना चाहता था। इसलिए काल ने स्वयं उस शख्स को मंजिल तक पहुंचाया जिसने कि उसे दो बार कीचड़ में गिराया और मालिक की बंदगी में रुकावट डाल रहा था, बाधा पहुंचा रहा था। हे प्रभु, मुझे बता दो चरणों में कैसे आऊं, माया के बंधनों से छुटकारा कैसे पाऊं। जय श्री राधे सभी को। अब आप सबको मैं यहाँ पे सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि आप भी अपने जो भी विशेज़ के लिए या लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, चेंज करने के लिए techniques कर रहे हैं, प्रेयर्स कर रहे हैं, कभी हार मत मानिए। हो सकता है कि आपके प्रयास में कभी-कभी बीच में ब्लॉकेजेस आए, रुकावटें आएँ, पर आप घबराइए नहीं। वो सारे आपके कार्मिक अकाउंट्स ख़त्म कर रहे हैं, क्लियर कर रहे हैं। और ध्यान रखिए, जिस पल आपका Karma पॉजिटिव हो गया, फिर आपकी लाइफ में सिर्फ ब्लेसिंग्स है। बिना कोई मेहनत किए, बिना कोई टेक्निक किए भी आप चीज़ें आसानी से मैनिफेस्ट कर सकते हैं। इसलिए consistency, Dedication, ट्रस्ट, बिलीव बहुत ज़रूरी है। एंड येस, निरंतर अपने प्रयासों को जारी रखो, Give Up मत करो। ज़रूर मंजिल मिलेगी, ज़रूर होगा और डेफिनेटली आप लोग अपनी विशेज़ मैनिफेस्ट करेंगे। That's all, thank you so much.